एक बात नोटिस की आपने, देखिए Smriti Irani ने Rahul की जो तारीफ की है भाई साहब, वो कोई हृदय परिवर्तन नहीं है, वो एक पॉलिटिक्स है, उसको मैं समझाऊंगा। पहले जो काम Smriti Irani करती थी एक्टिव पॉलिटिक्स में, वो अब एक्टिव पॉलिटिक्स में है नहीं, अब वही काम Kangana Ranaut कर रहे हैं। पैटर्न नोटिस किया आपने? एक पैटर्न को नोटिस करो। अटल बिहारी वाजपेयी और लाल कृष्ण आडवाणी दोनों एक जैसे नेता थे। इसमें वाजपेयी साहब उदार थे, लेकिन वही आडवाणी साहब कट्टरपंथी। जब नरेंद्र मोदी आए तो मोदी कट्टरपंथी हो गए और जब आ, और आडवाणी जी उदार हो गए। मोदी और अमित शाह में आगे हो सकता है कि मोदी उदार हो जाए और शाह कट्टरपंथी हो जाए, और फिर शाह उदार, फिर योगी आदित्यनाथ कट्टरपंथी नेता की जगह ले लें। तो एक पैटर्न है, पता नहीं पैटर्न है या फिर स्वभाव है क्या, पता नहीं मुझे, लेकिन ऐसा हुआ है। ऐसी महिलाओं, महिला नेताओं में भी ऐसा होता है। जैसे सुषमा स्वराज उदार चेहरा थी, उमा भारती कट्टरपंथी। उमा भारती फिर उदार हो जाती हैं या फिर राजनीति से बाहर हो जाती हैं, उनकी जगह Smriti Irani ले लेती हैं। अब लोकसभा का चुनाव हारने के बाद Smriti Irani उदार हो गई हैं और उनकी जगह Kangana Ranaut ने ले ली है। एक पैटर्न नोटिस करना है आपको। लोकसभा चुनाव हारने के बाद Smriti Irani का पहली बार एक लंबा इंटरव्यू आया। सुशांत सिन्हा के चैनल पे वो पॉडकास्ट वगैरह करते हैं। सेलेक्टिव सिलसिलेवार तरीके से सवाल पूछे गए और बहुत शालीनता के साथ उन्होंने जवाब दिया। नोटिस किया, पहली बार Rahul Gandhi की राजनीति पर अच्छे से उन्होंने विश्लेषण किया। पहली बार दिखाई दिया उनकी बातों में Rahul Gandhi के लिए नफरत नहीं थी, लेकिन वहीं पैरेलली उनकी जगह ले रही हैं Kangana Ranaut. अब उनके लेटेस्ट इंटरव्यू देख लीजिए AAJTak पे अंजना ओम कश्यप के साथ प्रमोशन का कई सारे इंटरव्यू दिए। वो सिर्फ नफरत का एक प्रदर्शन था। उन्होंने पहले तो किसानों के प्रति नफरत जाहिर कर दी और कहा कि किसान आंदोलन में बलात्कार हो रहे थे, लाशें लटकी हुई थी, वगैरह वगैरह बहुत सारी चीजें कही। अगर सरकार मजबूत नहीं होती तो बांग्लादेश बन जाता, तो उस पर काउंटर में ऐसे कर चुका हूं। इसके बाद उन्होंने इंदिरा गांधी के प्रति नफरत दिखाते हुए कहा कि जब बांग्लादेश का विभाजन हुआ तब इंदिरा गांधी देश भी बांटना चाहती थी। उन्होंने Rahul Gandhi के प्रति अपनी नफरत जाहिर करते हुए एक न्यूज चैनल के एंकर ने जब उनसे पूछ लिया आखिर Rahul ने नेता विपक्ष बनने लायक किया क्या है, ये Kangana जी ने पूछा। जब एंकर ने निन्यानवे सीट का हवाला दिया तो Kangana एंकर से नाराज हो जाती हैं। उन्होंने जाति जनगणना पर भी अपनी राय दे दी। पहले इस तरह की बातें Smriti Irani किया करती थी, लेकिन अब वैसी ही जिम्मेदारी कुछ Kangana Ranaut ने उठा ली है। एक पैटर्न है जो दिखता है, तो सोचा आपके साथ साझा कर दूं। वहीं दूसरी बात, नफरत भले ही Smriti Irani Rahul Gandhi के खिलाफ कोई नफरत ना दिखा रही, क्या इसका मतलब यह है कि उनकी राजनीति बदल चुकी है? भाई साहब, ये राजनीति का हिस्सा है, मैं समझता हूं क्या मतलब है। देखिए, इसका एक टॉप एंगल मैं आपको देने की कोशिश करूं। अपने इंटरव्यू में एक जगह Smriti Irani कहती हैं कि देखो, भाजपा को ना Rahul की राजनीति को हल्के में नहीं लेना चाहिए। उन्होंने आगे ये भी कहा कि Rahul टी शर्ट पहनकर संसद आ रहे हैं और युवाओं को एक मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं। वो जो कर रहे हैं वो लगातार कर रहे हैं, वह भले ही भाजपा को बचकाना लगे, लेकिन वो अलग तरह की राजनीति कर रहे हैं, उसमें वो सफल भी होते जा रहे हैं। स्मृति ने यह भी कहा कि Rahul ने सफलता का स्वाद चख लिया है। सवाल यह है कि इस शालीनता के पीछे का राज क्या है? क्या सचमुच अमेठी की हार ने Smriti Irani को बदल दिया? इससे पहले तो वो Rahul और नेहरू गांधी के परिवार पर लगातार हमला बोलती थी, कोई मौका नहीं छोड़ती थी, किसी तरह की कसर भी नहीं छूटती थी। मैं आपको बताऊं, ऐसा कोई हृदय परिवर्तन नहीं हो गया भाई। और इस हृदय परिवर्तन जैसा, जैसा जो दिख रहा है ना, इसमें एक वजह है, वो है कि मोदी सरकार में मंत्री रहे दो या तीन लोगों को चुनाव हारने के बाद भी सरकार में वापसी हो सकती है। चुनाव हारने के बाद भी उसमें Smriti Irani, आर के सिंह का नाम भी लिया जा रहा था। कहा यह जा रहा था कि दोनों को राज्यसभा के उपचुनाव में मौका मिल जाएगा, लेकिन राज्यसभा की 12 सीटों के उपचुनाव में इनकी अनदेखी हो जाती है। तब तभी Smriti Irani ने राज्यसभा के उपचुनाव के बाद बोला है। यह भी कहा जा रहा है कि पार्टी के अंदर एक खेमा है जो उनको हाशिए पर ढकेलने में लगा हुआ है, उनको संगठन में कोई पद नहीं मिले, इसके प्रयास लगातार हो रहे हैं, तभी उन्होंने दबाव की राजनीति शुरू की है। अभी जो उन्होंने राय जो दी है इसका भाजपा से कोई लेना नहीं है, ये उनकी व्यक्तिगत राजनीति का एक हिस्सा है, ये वजह समझिए। स्वामी बाबा रामदेव को पतंजलि आयुर्वेद एक बार फिर से विवाद में आ चुके हैं। दिल्ली हाईकोर्ट ने पतंजलि के दिव्य दंत मंजन को शाकाहारी ब्रांड के रूप में पेश करने के खिलाफ कार्रवाई करने के अनुरोध में पिटीशन फाइल किया था। कोर्ट ने सुनवाई की और केंद्र से जवाब मांग लिया। याचिकाकर्ता के वकील ने यह कह दिया कि वैसा एक बात बताइए कि दंत चिकित्सा प्रोडक्ट को हरे रंग के डॉट के साथ बेचा जा रहा है, जो कि ये बात साफ तौर पे दर्शाता है कि यह एक शाकाहारी वस्तु है, लेकिन पतंजलि के दंत मंजन मछली का अर्क है उसके अंदर, जो एक मांसाहारी प्रोडक्ट है। पतंजलि, दिव्य फार्मेसी, योग गुरु बाबा रामदेव और अन्य पक्षों को नोटिस जारी कर दिया। अब जो पिटिशनर है, उनके जो वकील ने ये दलील दी कि कानून में किसी भी दवा को शाकाहारी या मांसाहारी घोषित करने का प्रावधान पैकेज में शामिल नहीं है, लेकिन दिव्य दंत मंजन की पैकेजिंग पर गलत तरीके से हरा डॉट, यानी कि जो इंगित करता है शाकाहारी वेजिटेरियन है, वो उन्होंने लगाया हुआ है, जो औषधि एवं प्रसाधन सामग्री के अधिनियम के तहत गलत ब्रांडिंग के रूप में आता है। अब मामले की अगली सुनवाई नवंबर में होनी है। अब देखो क्या होगा, पता चलेगा आगे चल के। लेकिन बाबा रामदेव के खिलाफ बीते कुछ समय से अलग अलग उलझनों में वो उलझे हुए हैं, केस कोर्ट जाते रहते। पतंज कभी पतंजलि के विज्ञापन को लेकर सुप्रीम कोर्ट चले जाते हैं और इस साल की शुरुआत में बाबा रामदेव आचार्य बाल कड़ी फटकार भी लगाई लगाया गया था कोर्ट के द्वारा, जिसके बाद बाबा रामदेव को बालकृष्ण को कोर्ट में पेश होकर के माफी तक मांगनी पड़ी थी। ये सारी बातें, वीडियो बहुत सारी वायरल, न्यूज कटिंग पेपर सब आपने पढ़े भी हो। कोर्ट ने पतंजलि आयुर्वेद को उसके द्वारा निर्मित दवाओं से संबंधित कोई भी विज्ञापन प्रकाशन प्रकाशित नहीं करने के निर्देश देते हुए टिप्पणी की थी और कहा था कि इस तरह के भ्रामक विज्ञापनों के माध्यम से पूरे देश को गुमराह किया जा रहा है। कई महीनों तक चली सुनवाई और फटकार के बाद बाबा रामदेव बालकृष्ण के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट हाल ही में अवमानना की कार्रवाई बंद की। तो कंट्रोवर्सी बाबा रामदेव लगातार हैं। ये तीन अपडेट थी। कमेंट सेक्शन में बताएं कैसा लगा, तीन व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर की। जय हिंद, वंदे मातरम। Stay updated, stay educated. सत्यमेव जयते। नमस्कार।